सो गाई जास की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप Paytm यूज करते हैं और Paytm में जब आप अपना किसी को पैसे ट्रांसफर करने का ट्राय करते हैं तो आपके पैसे जो है ट्रांसफर नहीं कर पाते हैं आपको प्रॉब्लम आती है सबसे पहला काम मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले तो आप अप्डेट कर लिजएगा अपनी अप्लिकेशन को जो आपका Paytm है प्ले स्टोर में जाकर उसको अप्डेट कर लिजएगा चैसे अप्डेट कर लेंगे में भी हो सकता है अपको प्रॉब्लम आ रही हो तो उस वह प्रॉब्लम जो है आपकी हो जाएगी देन सेकंड काम क्या करना है अगर आपको अप्डेट करने के बाद भी प्रॉब्लम इस बना रहता है दन उसके बाद पेटियम है आपको ओपन कर लिया ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको प्रॉफाइल पर क्लिक कर लेना है प्रॉफाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर यहाँ पर यूपी आइड पेमेंट सैटिंग देखने को मिल रहा है यूपी bank में पैसे transfer में problem आ रही थी इस account से पैसे में transfer कर रहा था मुझे problem आ रही थी तो इसको यहाँ से select करूँगा select करने के बाद यहाँ पर remove का option है यहाँ से इसको remove कर लूँगा simple steps को follow करिएगा यहाँ से इसको remove कर देता हूँ तो देख सकते हैं remove confirm करते हैं आपको एक और काम जुरू से कर लेना है अपना जो इसका clear catch और clear data जो है कर लेना है आप clear catch या clear data कर लीजिएगा दन उसके बाद फिर से open करेगा open करने के बाद UPI payment setting में आईएगा दन उसके बाद new bank account पर click करिएगा यहाँ से अपना account जो है slack कर लिजिएगा जो भी bank था उसको slack कर लिएगा तो कर लेते हैं मेरा इंडेसिन बैंक था तो यहाँ पर अपने bank को slack कर दा हूँ यह आ चुका है यहाँ पर इसको open करते हैं तो यहाँ से जो है directly मैं login हो जाऊँगा दिखाता हूँ आपको यह मेरा number भी मुझे यहाँ पर show कर रहा है तो confirm कर रहा है आपका जो mobile number है इसमें होना चाहिए देख सकते हैं मेरा bank जो है account add हो चुका है आप जो है यहाँ से payment कर सकते हैं किसी को भी payment कर सकते हैं तो बस आपको यही procedure करना होगा remove करके account add करना problem solve हो जाएगी